स्टूडेंट्स हमारे पास जो है ये MCQ नंबर 5 में जो है हमसे पूछा जा रहा है कि जो स्टार्च है ये जो है इसमें यानी कि हमें ये देखना है कि कौन कौन सा प्रोडक्ट जो है वो ऐसा है जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज से बना हुआ होता है। अगर हम स्टार्च और सेलुलोज की बात करें तो ये पॉलीसेक्राइड्स हैं, ठीक है, पॉलीसेक्राइड्स हैं और ये जो है वो उससे बनी हुई है, ग्लूकोज से बनी हुई है, glucose only. Starch amylose and amylopectin जो है वो बनी हुई है और सेलुलोज जो है वो अमाइलोज से बनी हुई है, ठीक है। ये दोनों तो हो नहीं सकते, ये दोनों नहीं हैं। लेकिन सुक्रोज की बात करते हैं, C twelve H twenty two eleven, जब इसको जो है वो आप हाइड्रोलाइज करते हो, वाटर में ऐड करते हो, तो आपके पास जो है वो आ जाता है C six H twelve O six, ठीक है। अच्छा, C six H twelve O six, फिर दूसरा भी C six H twelve O six आ जाता है। अच्छा, ये जो C six H twelve O six ये वाला है ये ग्लूकोज हो जाती है और ये वाला जो है ये हो जाती है फ्रक्टोज, ठीक है।